अहोई अष्टमी का व्रत करवा चौथ के चार दिन बाद और दीपावली से आठ दिन पहले किया जाता है। हिंदू कैलेंडर के अनुसार यह व्रत कार्तिक मास की कृष्ण पक्ष की अष्टमी को आता है। यह पर्व उत्तर भारत में अधिक मनाया जाता है। अहोई अष्टमी को काला अष्टमी भी कहते हैं। अहोई का अर्थ अनहोनी को होनी बनाना होता है। यह व्रत महिलाओं के लिए बहुत महत्वपूर्ण होता है। इस दिन महिलाएं यह व्रत संतान प्राप्ति, संतान की लंबी आयु और संतान को किसी भी प्रकार की अनहोनी से बचाने के लिए करती हैं। अहोई अष्टमी के व्रत में महिलाएं दिन भर उपवास रखती हैं और शाम को तारे दिखने के समय अहोई माता का पूजन करती हैं। इस दौरान तारों को करवे से अर्घ भी दिया जाता है। यह व्रत बहुत मुश्किल होता है और व्रत रखने वाली महिलाएं पूरे दिन पानी की बूंद भी ग्रहण नहीं करती हैं। ऐसी मान्यता है कि अहोई अष्टमी के दिन अहोई माता का सच्चे मन से पूजन करने से अहोई माता संतान प्राप्ति और संतानों को लंबी आयु का वरदान देती हैं और इस व्रत के प्रताप से सभी मनोकामनाएं पूरी होती हैं। अहोई अष्टमी की एक प्रचलित कथा है। एक साहूकार के सात बेटे और एक बेटी थी। साहूकार ने अपने सातों बेटों और बेटी की शादी कर दी। अब उसके घर में सात बेटों के साथ सात बहुएं भी थी। एक बार साहूकार की बेटी दीपावली पर अपने ससुराल से मायके आई थी। दिवाली पर घर को लीपने के लिए सारी बहुएं जंगल से मिट्टी लेने जा रही थी। यह देख साहूकार की बेटी भी उनके साथ चल पड़ी। साहूकार की बेटी जहां मिट्टी काट रही थी उस स्थान पर स्याहू अपने बेटों के साथ रहती थी। उसी दौरान गलती से साहूकार की बेटी की खुरपी की चोट से स्याहू का एक बच्चा मर जाता है। इस पर क्रोधित होकर स्याहू ने साहूकार की बेटी से कहा कि तुमने मेरे बच्चे को मारा है, अब मैं तुम्हारी कोख बांधूंगी। स्याहू की बात सुनकर साहूकार की बेटी अपने सातों भाभियों से एक एक करके विनती करती है कि वह उसके बदले अपनी कोख बंधवा ले। सबसे छोटी भाभी नंद के बदले अपनी कोख बंधवाने के लिए तैयार भी हो जाती है। इसके बाद छोटी भाभी के जो भी बच्चे होते हैं वे सात दिन बाद मर जाते हैं। सातों पुत्रों की इस प्रकार मृत्यु होने के बाद वह पंडित को बुलवाकर इसका कारण पूछती है। तब उस पंडित ने उसे सुरही गाय की सेवा करने की सलाह देता है। अब छोटी बहू सुरही गाय की खूब सेवा करती है और सुरही गाय उसकी सेवा से बहुत प्रसन्न होती है।
और उससे पूछती है कि तू किसके लिए मेरी इतनी सेवा कर रही है और वह उससे क्या चाहती है। जो कुछ तेरी इच्छा है वह तू मुझसे मांग ले। साहूकार की बहू ने कहा, स्याऊ माता ने मेरी कोख बांध दी है जिससे मेरे बच्चे जीवित नहीं रहते हैं। यदि आप मेरी कोख खुलवा दे तो मैं आपका बहुत उपकार मानूंगी। गाय माता ने उसकी बात मान लेती हैं और उसे साथ लेकर सात समुंदर पार स्याऊ माता के पास ले जाती है। रास्ते में थक जाने पर दोनों एक स्थान पर आराम करने लगते हैं। अचानक साहूकार की छोटी बहू की नज़र एक तरफ जाती है। वह देखती है कि एक सांप गरुड़ पंखनी के बच्चे को डसने जा रहा है और छोटी बहू उस जहरीली सांप को मार देती है। इतने में गरुड़ पंखनी भी वहां आ जाती है और चारों तरफ खून बिखरा हुआ देखकर उसे लगता है कि छोटी बहू ने उसके बच्चे को मार दिया है। इस पर वह छोटी बहू को चोंच मारना शुरू कर देती है। छोटी बहू गरुड़ पंखनी से कहती है कि उसने तो उसके बच्चे की जान बचाई है। गरुड़ पंखनी अपने बच्चे को जिंदा देखकर बहुत खुश होती है और सुरही सहित उन्हें स्याहू के पास पहुंचा देती है। वहां छोटी बहू स्याहू की भी बहुत सेवा करती है। स्याहू छोटी बहू की सेवा से प्रसन्न होकर उसे सात पुत्रों और सात बहुओं का आशीर्वाद देती है और कहती है कि घर जाने पर तू अहोई माता का उद्यापन करना, सात सात अहोई बनाकर सात कढ़ाई देना। छोटी बहू घर पर लौट कर देखती है उसके सातों बेटे और सातों बहुएं घर पर बैठी हुई हैं। वह बहुत खुश होती है और वह सात अहोई बनाकर सात कढ़ाई देकर उद्यापन करती है। अहोई का अर्थ एक यह भी होता है अनहोनी को होनी बनाना, जैसे साहूकार की छोटी बहू ने करके दिखाया था। जिस तरह अहोई माता ने उस साहूकार की बहू की कोख को खोल दिया, उसी प्रकार इस व्रत को करने वाली महिलाओं की मनोकामनाएं अहोई माता पूर्ण करे। अहोई अष्टमी कब है और इसके शुभ मुहूर्त के बारे में अगर आप जानना चाहते हैं तो इसकी पूरी जानकारी आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। दोस्तों, अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक और शेयर भी करें और हमारे आने वाले अन्य रोचक और उपयोगी वीडियोस के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही घंटी वाले निशान को भी क्लिक करें। हम जल्द ही मिलेंगे और एक महत्वपूर्ण वीडियो के साथ।